लंग्दन के एक बैंक में जमा अर्वो रुपे पर किसका हक है बैंक में जमा अर्वो रुपे के लिए भारत पाक में क्यूं हो रहा है ठक्रा जमुकश्मिर से धारत 370 हटाने के बाद से ही भारत पाकिस्तान के रिश्टों में काफी तनाव आ गया एक और जहां पाकिस्तानी हुकुमरान भारत के खिलाफ आगो कर रहे हैं तो वहीं सीमा पर भी पाकिस्तानी सेना गोलिया बरसा रही है इन सब के इतर दोनों देश के बीच साथ समुन्दर पार भी एक टक्राव चल रहा है हालकि ये टक्राव बैंक में जमा अरब रुपे के लिए हैं दरसल लENDन के नेटी विंज बैंक में जमा 3.1 अरब रुपे के लिए भारत पाकिस्तान के बीच कई दशक से टक्राव किश्तिती है लेकिन अगले महीने जाने क्रुबर उ३िटेन के हाई इन रुपे के वारिस के बार में फैसला दे सकते हैं असल में ये रुपिया हैदराबाद के साथवे निजाम मीर उस्मान अली खान सित्की से जुड़ा हुआ है ये बाग तब की है जब साल 1948 में ऑप्रेशन कोलो के तहट है हैदराबाद का भारत में विले किया गया था इसी वक्त निजाम के वित् दिये ये पैसे अब 35 गुना पढ़कर 3.1 अरब रुपे हो चुके है अब निजाम को इन रुपेयों के बार में पता चला तोनों ने इसे वापिस देने की मांग थी लेकिन पाकिस्तान ने इससे इंकार कर दिया ये मामला अब बिटेन के हाई कोर्ट यानि हाउस ओफ लॉ से कोर्ट में कहा गया कि ये पैसा ऑप्रेशन पोलो के दौरान सुरक्षित रखने के लिए भेजा गया था लेकिन पाकिस्तान ने तर्फ दिया कि हैधरबाद के भारत में विले के दौरान पाकिस्तान ने निजाम की काफी मदद की थी इसके बदले ये पैसे दिये गए थ बाद में पाकिस्तान ने ये भी तक दिया कि उसने हैधराबाद को हथ्यारों की सप्लाई की थी। इसके बदली में ये उर्पेयों से दे दिये गए थे। लेकिन इसको लेकर पाकिस्तान कोई सबूत नहीं दे सका था। ऐसे में देखने वाली बाद होगी कि इस रकम पर किसे हक मिलता है। इंडिया न्यूस वारूक रिपोर्ट